नमस्कार दोस्तों पायल आईएस में आपका स्वागत है भूगोल की सब्दावली प्रोग्राम के अंतरगत इस वीडियो में हम देखने वाले हैं तो चलिए सुर्बात करते हैं आज के टोपिक की एसिया सब्द की उत्पत्ती हिब्रु भासा के आसू से हुई है जिसका साब्दिक अर्थ है उदित सूरे से है यह बिश्व का सबसे बड़ा महादीप है संपूर्ण बिश्व का 30 प्रतिसत यहां बिश्व की 68 प्रतिसत जन्संक्या निवास करती है एसिया को 48 देशों में विवाजित किया गया है उनमें से तीन रूस, कजाकिस्तान और तुर्की का भाग यूरोप में भी इस्तित है आईए देखते हैं महत्पुन भोगोलिक तथ्यों के भिश्व में यह मुख के रूप से पूर्वी और उत्तरी कोलार्द में इस्तित है भुमद्य रेखा, करक रेखा और उत्तरी दुरूब प्रत इसके मध्यम से बुजरती यह पूर्व में प्रसांत महासागर, दक्चिन में हिंद महासागर और उत्तर में आर्कटिक महासागर से घिरा है इसे लाल सागर और स्वेज नहर अफरीका महादीब से अलग करती है इसे बरलिंग जलसंदी उत्तर अमेरिका से अलग करती है इस महादीप के महत्रपुन प्रायदीपों में अरब प्रायदीप, भारत, चीन प्रायदीप और दक्कन प्रायदीप सामील है अरब प्रायदीप विश्ब का सबसे बड़ा प्रायदीप है महत्वपुन दीप समूह में अंडमान निकोबार दीप समूह, इंडोनेसियाई दीप समूह, फिलिपिन्स और जापानी दीप समूह, महत्वपुन दीप समूह यहां फिलिपिन से दीप समू के पास बिस्व का सबसे गहरा सागरी गर्त प्रसांत महसागर में मरियाना ब्रीच या मरियाना गर्त है यहां बिस्व का सबसे उचा पठार है जिसकी उचाई 4875 मीटर है इसी कारण से पामीर को बिस्व की छट यानी रूफ ओप दवर्ड कहते हैं बिस्व का सबसे उचा परवत सिकर हिमालय परवत स्रेणी का माउंट एवरेश्ट जिसकी उचाई 8850 मीटर है जो नेपाल में इस्तित हैं जहां इसे सागर माला के नाम से जाना जाता है यह बिस्व की सबसे पुरानी सब्वेताओं का जन्म इस्तान है अर्थात सिंदु गाटी सब्वेता मेसो पोटामिया की सब्वेता और चीनी सब्वेता एसिया महादीप में फलित हुई बात करें परबस रंकलाओं की जिसमें हिंदुकुस्ट परबस रंकला, जांग्रोस, हिमालय काराकॉरम परबस रंकला, कुनलून और टीयन सौन प्रमुक परबस रंकलाओं इस महादीप के प्रमुक पठारों में बागुआ पठार, बासंग पठार, बोलबेन पठार, सेंट्रल, साइबेरियन पठार, छोटा नाकपूर का पठार, दादू पठार, दक्कन पठार, पूर्भी पठार, गोलन हाइट्स, फेटो पठार, इरानी प्लेटो, कर्भी मेग पठार, खेराद पठार, लद्दाग पठार, लेंको पठार, लूस पठार, मालवा पठार, मंगोलियन पठार, मेसूर पठार, नाकाई पठार, गोंग पिंग पठार, फेने पठार, सिलोंग पठार, तोयुवान पठार, तिबबत का पठार, उफा पठार, उक्वे पठार उस्सिरट पठार जियांग खोंग पठार और युनांग गुएंजाहो पठार एसिया महादीप के प्रमुख पठार है तो यह था एसिया से संबंदित महत्पून भोगोलिक तत्त भाग एक अगले वीडियो में हम भाग दो प्रस्तूत करने वाले हैं तब तक के लिए धन्यवाद दोस्ते